Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव हील कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए करने जा रही हूँ एक और न्यू रीडिंग और आज की रीडिंग में हम देखेंगे यूनिवर्स। आप देखो नवरात्रे ख़त्म हुए हैं, ठीक है, समापन हुआ है उनका। तो इस नवरात्रे में आपकी माँ ने कौन सी विश ग्रांट करने की सोची है, आपकी कौन सी विश ग्रांट होने वाली है, पूरी होने वाली है, चलिए देखते हैं माँ आपकी कौन सी विश पूरी करने जा रही हैं। सो एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग रहेगी, सभी के लिए की जा रही है। इस रीडिंग का ध्यान रखिएगा और एनर्जी को ज़रूर क्लेम करिएगा, ठीक है। रीडिंग से अगर आपको हेल्प मिले तो please like share and subscribe करिएगा ऐसी और वीडियोस के लिए। चलिए चलिए देखते हैं सबसे पहले कि यहाँ पे आपकी लाइफ में माँ आपको क्या बोलना चाहती है और आपकी कौन सी विश पूरी करने वाली है माँ। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स हमें बताएं, मेरे व्यूवर्स के लिए आप इन्हें क्या बताना चाहते हैं और उनकी कौन सी विश आप पूरी करने जा रहे हैं, प्लीज़ वो हमें बताएं, गाइड करें। So we have Judgment, Chariot, Knight of Pentacle, Six of Sword, wow, World, Temperance, Nine of Sword and the Hermit. ठीक है, बॉटम की एनर्जी है नाइट ऑफ कप्स की। ठीक है, तो ये आई हैं आपके कार्ड्स। अब माँ जो है वो तो माँ है, है ना। माँ, माँ को तो सब कुछ मालूम है, माँ से क्या बच्चा कोई छुपा सकता है? ऐसे ही आप हो, माँ से कुछ नहीं छुपा, माँ सब जानती है आपके बारे में। सबसे पहले माँ ने जैसे आपको ये बोला है कि बच्चा, ठीक है, क्योंकि हम उनके बच्चे हैं, तो सबसे पहले आपकी जो करंट सिचुएशन जिसमें भी आप फंसे हुए हो व्यूवर्स, फंसे हुए ही नज़र आ रहे हो, जैसे आप कह रहे हो कि मुझे माँ दया करो, माँ दया करो, अब तो मुझ पे दया करो और मुझे इस सिचुएशन से बाहर निकालो, मेरी लाइफ में ये क्या हो रहा है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, मुझे बस बाहर निकालो, मुझे रास्ता दिखाओ, मुझे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, मुझे चारों तरफ अंधेरा नज़र आता है, मैं रात में सो नहीं पाता, बहुत भयानक भयानक थॉट आते हैं, बहुत नेगेटिविटी भर गई है, कुछ भी अपना नज़र नहीं आता, कोई अपना नज़र नहीं आता, ऐसा लगता है जैसे दुनिया में अकेला सा रह गया हूँ, कोई भी किसी पे विश्वास नहीं होता, बहुत विश्वास किया लोगों के ऊपर, सबके ऊपर, लेकिन अब विश्वास करने में भी डर लगता है, सबको देख के डर सा लगता है, दुनिया में हूँ लेकिन फिर भी अकेला हूँ और मुझे पता नहीं कि मैं कहाँ जाऊँ और क्या करूँ।
सब अपने जो थे, जिनको मैं अपना मानता था, धीरे धीरे साथ छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। कोई मुसीबत में साथ नहीं देने वाला। सिर्फ अब आपके ऊपर भरोसा है, तो दया करके हमें इस मुसीबत से बाहर निकालो। तो माँ सबसे पहले आपको कह रही है कि हाँ, वक्त आ चुका है कि आप इस मुसीबत की घड़ी से बाहर निकले। जैसे कह रही है कि आपके अगर कुछ कर्मा भी थे तो जैसे कि वो माफ़ हुए, ठीक है, वो माफ़ हुए, आपको ये बोला जा रहा है। आपकी सिचुएशन नाउ इज ओवर, ये जो बुरी सिचुएशन है बेसिकली, तो यूनिवर्स और माँ जिसमें भी जैसे भी आप उनको देखते हो, मानते हो, बट ये जो एनर्जी है वो यही दिखाई दे रही है कि it's time for a healing, कि आपकी लाइफ में सबसे पहले आप हील हीलिंग को पाओगे। जिसे कहते हैं ना दर्द जो जख्म है सबसे पहले वो हील होंगे। तो कुछ दर्द कुछ जख्म ऐसे हो सकते हैं जो आपको आपको बहुत तकलीफ देते हैं और माँ उन्हीं पे सबसे पहले मरहम लगाने वाली हैं आपके, ठीक है। आपकी लाइफ में रास्ते खोलने जा रही है माँ बहुत सारे। मैं ये बोलूँगी कि ऐसे रास्ते जहाँ से नई ज़िंदगी शुरू होती है, एक नई दुनिया शुरू होती है। और ये बहुत ही बुरे टाइम से निकलने की एनर्जी है, ठीक है। ये बुरे टाइम से निकलने की एनर्जी है, कहीं ना कहीं अकेलेपन से बाहर निकलने की एनर्जी है, हेल्पलेस जो आप हो अपनी लाइफ में उससे बाहर निकलने की एनर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ जैसे कि आपके अंदर एक एक स्ट्रेंथ रहेगी, एक डिटर्मिनेशन, एक पावर, एक स्टेमिना, एक मोटिवेशन लेवल आपका हाई रहेगा। आपको आपका लक्ष्य सामने रखा जाएगा आपके और रास्ते खुद ब खुद आपके खुलते चले जाएंगे। ये वो एनर्जी है, ठीक है। बस आपके अंदर वो हिम्मत भरी जा रही है सबसे पहले कि आप वो हिम्मत अपने अंदर लेके आएँ, सो दैट क्योंकि लक्ष्य आपका सामने आ जाएगा, आपके जो धुंधलापन है वो ख़त्म हो जाएगा, रास्ते आपको दिखने लगेंगे। उन रास्तों पे सिर्फ आपको चलना है, चलने के लिए हिम्मत होनी चाहिए क्योंकि आपकी हिम्मत टूट चुकी है। माँ आपको हिम्मत दे रही है, ठीक है, क्योंकि सब चीज़ जैसे आपके सामने ही थी बट आपको नज़र नहीं आ रही थी, अब आपके सामने है, आपको नज़र आ रही है, बस आपको उस पर चलना है और चलने के लिए माँ आपको सपोर्ट कर रही है। आपकी लाइफ में यहाँ पे व्यूअर्स मैं देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं सबसे पहले एक बहुत ही मेजर और विक्ट्री कह सकती हूँ उसे, विक्ट्री भी कहूँगी, और कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में रैप अप होती हुई दिख रही हूँ, ठीक है। एक कंप्लीशन की एनर्जी, अगर कोई काम है आपका, आप किसी उधेड़ बुन में लगे हो बहुत समय से, तो वो यहाँ पे पूरा होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ओवरकमिंग की एनर्जी है, जैसे कि अब रास्ते भी नहीं मिल रहे हैं, जैसे सूर्योदय आपकी लाइफ का हो रहा है। जैसे कहते हैं ना यार मेरी ज़िंदगी में कब अच्छे दिन आएंगे, अक्सर लोग यही पूछते हैं कि मैडम हमारी ज़िंदगी में अच्छे दिन कब आएंगे, आएंगे भी नहीं आएंगे, इतना बुरा वक्त चल रहा है, इतना बुरा वक्त देखा है, अब तो उम्मीद भी छूटती जा रही है कि अच्छे दिन पता नहीं कब आएंगे। तो देख रहे हो ये दो दो कार्ड जो आए हैं आपके लिए वही बताते हैं, जैसे कह रहे हैं कि अच्छे दिन आ गए, अंधकार जो था मायूसी का, वो छट गया, ठीक है। तो ये कार्ड वही बता रहे हैं कि आपकी लाइफ में माँ अच्छे दिन लेके आ रही है। अब कहोगे मैं मोदी जैसा आश्वासन दे रही हूँ कि अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे, नहीं, ये तो माँ की एनर्जी है। माँ आपको बोल रही है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं इस समय आपको वो जो उम्मीद चाहिए ना, वो उम्मीद आपके सामने है, ठीक है। जो मंजिल आपको चाहिए वो मंजिल आपके सामने, वो आपको मिलेगी। यानी लाइफ में जो आप इस समय इतनी नेगेटिविटी में भरे हुए हो ना, ये नेगेटिविटी आपकी ख़त्म होने वाली है। आपको आपकी लाइफ में बहुत सारे सवालों के जवाब यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत बहुत सारी ये कहूँगी होप आपकी लाइफ में मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ें रहेंगी Viewers, और ये जो एक्सपीरियंस आपको मिला है ये कहीं ना कहीं वेस्ट नहीं जाने वाला है। इतना बुरा जो टाइम ने आपने झेला अपनी लाइफ के अंदर, रफ एंड टफ टाइम झेला, आपने रिलेशनशिप में भी झेला है कि मतलब जिस इंसान से आपको उम्मीद थी कि यार ये व्यक्ति तो एटलीस्ट मुझे सपोर्ट करेगा, ठीक है, ये तो मेरा साथ निभाएगी, निभाएगा, उसने भी आपके रिलेशनशिप में, मैं ये नहीं कहूँगी हर एक ने आपका साथ नहीं निभाया, लेकिन चीज़ें बेहतर नहीं हो पा रही थी, लेकिन बेहतर होने की अब सिचुएशन शुरू हो चुकी है। यानी कि कहीं ना कहीं अगर आपके रिलेशनशिप की बात करूँ तो अंडरस्टैंडिंग ख़राब है तो अंडरस्टैंडिंग बनेगी, बुरे समय से आप लोग बाहर निकलोगे, परिवार टूटेगा नहीं, यहाँ पे वो एनर्जी है, जैसे परिवार कह रहे हैं टूटेगा नहीं, परिवार बना रहेगा, ये वो एनर्जी है, ठीक है। तो एक नई होप को यहाँ पे जन्म देते हुए माता रानी आपके लिए नजर आ रही है। तो कुछ ना कुछ मिराकल होने वाला है। ये सारे कार्ड अगर आप देखेंगे ना आपकी इसमें रीडिंग में, if you can notice there are five cards जो मेजर अरकाना के हैं, फाइव कार्ड्स, आठ में से पांच कार्ड आप मेजर अरकाना के लेके आए हो। और मेजर अरकाना अपने आप को ये बताता है कि कुछ मेजर होगा, और कार्ड भी बहुत पॉजिटिव आए हैं, तो यानी कि जो भी होगा वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ये एक मोटा मोटा सा आप आइडिया भी ले सकते हैं इससे, ठीक है। सो लेट्स सी यहाँ पर आपके लिए और क्या है, कौन सी मैनिफेस्टेशन है जो आपकी पूरी होगी। प्लीज़ Universe एंजल्स मुझे बताएं एज सुन एज पॉसिबल आप इनकी कौन सी मैनिफेस्टेशन है जो पूरी करेंगे। सो Viewers आपके लिए सबसे पहले आ रहा है गोइंग विद द फ्लो की एनर्जी, इंटेंसिटी, वाओ, ठीक है, एक्सपीरियंस, अलोननेस, ठीक है। एक यहाँ पे Viewers मुझे नजर आ रही है कि स्पिरिचुअल अवेकनिंग की बहुत लोगों के लिए, अगर आप स्पिरिचुअल पाथ पे हो ना तो आपको स्पिरिचुअल अवेकनिंग मिलने वाली है, और बहुत कुछ आप ऐसी ऐसी चीज़ें अनुभव करोगे जो अभी तक आपने अनुभव नहीं की है, ठीक है। और ये डिवाइन गॉडेस की एनर्जी रहेगी, बहुत स्ट्रॉन्ग पावरफुल एनर्जी है, और ये बहुत ही कम लोगों को मिलता है एक्चुअल में, अगर मैं बताऊं तो बहुत कम लोग इसको एक्सपीरियंस कर पाते हैं। लेकिन अगर आप डिवाइन से कनेक्टेड हो तो you can feel the energy, some kind of miracle यहाँ पे मैं कहूँगी, जैसे डिवाइन आपको गाइड करेगी, डिवाइन आपको हर, जैसे कि कहना कोई भी आएगा आपकी लाइफ में ये बहुत अनएक्सपेक्टेड होगा। जैसे मैंने बोला ना क्या आपकी लाइफ में पूरा होगा, जैसे आपकी लाइफ में अगर आपको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, ठीक है, कोई भी व्यक्ति आएगा आपकी लाइफ में और आपको कुछ ऐसा बोलेगा जिससे आपको रास्ता मिल जाएगा, यानी एंजल आपके पास रहेंगे रास्ता दिखाने के लिए। सबसे बेसिकली वो एनर्जी है कि आपको लगेगा यार मैं इसी बात को तो सोच रहा था, इस व्यक्ति ने यही बात कैसे बोल दी, ठीक है, अरे मैं यही तो कहने वाला, मैं यही तो सोच रहा था, इस चीज़ का तो मुझे आंसर चाहिए था, ठीक है, यही तो मुझे जानना था, इसने वही वाली बात बता दी। ये होगा आपके साथ में, बहुत अननेचुरल से एक्सपीरियंस आपको होने वाले हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं डिवाइन इंटरवेंशन है आपकी लाइफ में। यहाँ पे ये बोलूँगी जैसे पग पग पे जहाँ जहाँ आप गिरोगे आपको संभालने के लिए माँ खड़ी है, आप ऐसा समझ लो, ठीक है। जहाँ पे भी आपको लगेगा यार डेड एंड आ गया मेरी लाइफ में, आपको वहीं से एक नया रास्ता मिल जाएगा। जहाँ पर भी आप उम्मीद हारोगे वहीं से आपकी एक नई उम्मीद की किरण जो है आपकी लाइफ में जन्म ले लेगी। तो Universe जो है वो आपकी सपोर्ट में एज ए फ्रेंड खड़े हैं, मैं आपको ये बता दूँ, जिस पे आप भरोसा कर सकते हो, जिन पे आंख बंद करके आप भरोसा करोगे तो आप अपनी लाइफ में देखोगे ना, चाहे कितनी भी परेशानी हो, आप इनसे बहुत ईजिली निकल जाओगे। तो Universe आपको जैसे कह रहे हैं कि कर्म करो, कोई भी काम अगर आपको करना है करो, ठीक है, मुश्किल आएगी लेकिन आपको ईजिली उससे बाहर निकल जाओगे, उस भंवर से, उस परेशानी से, ठीक है। तो मैनिफेस्टेशन में आपकी अगर मैं देखूं तो फ्रूट ऑफ लेबर है यहाँ पे, यानी कि आपके कर्मों का फल आपको मिलने वाला सबसे पहले यहाँ पे वो है। आप एक्सपीरियंस करेंगे बहुत अच्छे अच्छे अनुभव, मतलब आप कह सकते हैं जैसे कहते हैं ना कि यार हमने एक पेड़ लगाया था तो सालों पहले, बहुत मेहनत करी मेहनत करी मेहनत करी, कोई रिजल्ट नहीं मिला, कोई फल नहीं आया, अब टाइम आ गया उनका फलों को चखने का, ठीक है। ये वो है एनर्जी, तो मेहनत का फल है यहाँ पे आपके लिए, कर्मों का फल, वो एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। तो ये एनर्जी आप लोगों के लिए नजर आ रही है। कुछ एडवाइस देख लेते हैं यहाँ पे। सो प्लीज़ Universe एंजल्स मुझे बताएं आप इनके लिए क्या संदेश देना चाहते हैं एडवाइस और गाइडेंस में मेरे Viewers के लिए। एक्सपीरियंस जो है ना, यहाँ पर अगर मैं ये कार्ड दिखाऊं तो ये काफ़ी सुखद एक्सपीरियंस है, यानी सुखों को अनुभव करने वाली एनर्जी है, जहाँ पर इंसान सुखों को जी रहा है, उनको फील कर रहा है और बहुत ही जैसे कहते हैं वाइब्रेंट, वाइब्रेंट यहाँ पे एनर्जी है, यानी कि कहीं ना कहीं चीज़ें अच्छी ही होंगी, बेहतर ही होंगी, वो एनर्जी गाइस यहाँ पे नज़र आ रही है, ठीक है। तो सुख है, सुखों की डेफिनेशन सबके लिए अलग-अलग हो सकती है। अब सुख कोई कैसे देखता है वो आपके ऊपर मैटर करता है, आपको किस चीज़ में सुख मिलता है वो आपको समझ में आ जाएगा वक्त के साथ में। किसी और को किसी और चीज़ में सुख मिलता है, किसी को करियर में बहुत चाहिए ग्रोथ, वो उसका सुख है, किसी को अपनी हेल्थ अच्छी चाहिए वो उसका सुख है, किसी को परिवार अच्छा चाहिए वो उसका सुख है, किसी को बच्चा चाहिए वो उसका सुख है। तो सबके अलग-अलग सुख है, लेकिन सुखों को एक्सपीरियंस करने की यहाँ पे बात की जा रही है कि इंसान ने दुख झेला है, अब सुख झेलने की बारी, सुख को भोगने की बारी आ चुकी है, सही है, झेलने की नहीं भोगने की। सो लेट्स सी यहाँ पर आपके लिए और क्या मैसेज है। सो प्लीज़ Universe मेरे Viewers के लिए आपका और क्या संदेश है।
Celebration, wow, देखो फर्स्ट कार्ड ही माने क्या दिया है सेलिब्रेशन का, get ready for a celebration. तो आपकी लाइफ में सबसे बड़ा जो बदलाव आ रहा है सुखों को भोगने के लिए वो है सेलिब्रेशन। सेलिब्रेशन इंसान कब करता है? जब कोई अच्छा इवेंट होता है, जब कुछ अच्छा घटता है, है ना, तभी वो सेलिब्रेट करता है। दुख को कौन सेलिब्रेट करता है भाई मेरे? कोई भी नहीं करता, है ना। तो वो चीज़ें हैं। जर्नी, एक न्यू जर्नी बिगिन हो रही है, यानी ये जर्नी जो सेलिब्रेशन के लिए जा रही है, तो आपके लिए ये कार्ड है। And the last card for you, temptation. Okay, wow. तो ये यहाँ पे मैं ये देख सकती हूँ व्यूअर्स, देखो टेम्पटेशन भी यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो कोई इसको दोनों तरह से हम ले सकते हैं। एक कि आपको कुछ नेगेटिव आपके साथ में जुड़ा हुआ है तो आप उसे ओवरकम करने वाले हैं, यानी कुछ लोग अगर आपके साथ में छलावा कर रहे हैं या यानी चेहरा कुछ और दिखा रहे हैं, आपके साथ में रह किसी और तरीके से रहे हैं, उनकी इंटेंशन कुछ और है, तो मे बी वो रिवील हो जाएगी, ठीक है। वो चीज़ें यहाँ पे कुछ अनहेल्दी चीज़ें आपकी लाइफ से कट ऑफ होने वाली हैं, वो एनर्जी गाइस यहाँ पे नजर आ रही है। और आपको ये भी बोला जा रहा है कि अपना आपको कट ऑफ भी करो ऐसी नेगेटिव एनर्जी से, सो दैट आप एक अपनी लाइफ की न्यू जर्नी स्टार्ट करें और ये न्यू जर्नी सेलिब्रेशन के लिए जाए। अब अपनी लाइफ में आप देख लो कि आपकी लाइफ में क्या-क्या अनहेल्दी है, ठीक है, और आपके सामने भी आ जाएगा। उन चीज़ों से ओवरकम करने के लिए यहाँ पे बोला जा रहा है, राइट। तो ये व्यूअर्स आप लोगों के लिए मैसेज है। और ख़ुद को हील करने के लिए आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, म्यूज़िक, मेडिटेशन म्यूज़िक भी सुन सकते हैं, हीलिंग म्यूज़िक भी आते हैं वो भी सुन सकते हैं। कुछ और भी म्यूज़िक अगर आपको अच्छे लगते हैं, ट्यून वगैरह, तो वो भी आप सुन सकते हैं, जिससे आपकी हीलिंग हो, क्योंकि हीलिंग आपके लिए कहीं ना कहीं आपके माइंड को रिलैक्स करने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो ये है व्यूअर्स रीडिंग आपके लिए। अगर आपको इस रीडिंग से हेल्प मिली हो तो क्लेम करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप चाहें तो बुकिंग करवा सकते हैं। ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.